नमस्कार दोस्तों, आज का जो हम लोगों का वीडियो है, ये वीडियो है butterfly Milky carp को लेके। और इस कॉर्प के बारे में और इस Milky fish के बारे में मैं पूरी जानकारी आप लोगों से शेयर करूंगा और इसके टैंक मेट्स के बारे में भी बताऊंगा और इसको क्या खाना देना अच्छा रहता है, कौन सा टैंक अच्छा रहेगा और कौन से कलर की इसके टैंक में लाइट बेटर होगी। बिकॉज़ जब आप लोग इतनी प्यारी प्यारी मछलियाँ अपने टैंक में रखेंगे तो उनके लिए लाइटिंग, टेम्परेचर और उनके लिए एक अच्छी क्वालिटी का fish food भी रखना एक अच्छी बात ही होगी आपके लिए भी, और जिससे आप fish लेंगे उसे भी अच्छा लगेगा कि हाँ आप कुछ अच्छा सोच के fish को ले रहे हैं। तो चलिए मैं स्टार्टिंग करने जाऊंगा सबसे पहले ये बताने के साथ में कि आप इस fish को ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। आप इस fish को ले तभी पाएंगे जब आपके पास इस fish के लायक टैंक होगा, बिकॉज़ इस fish की जो साइज़ होती है वो इम्प्रूव होती है और काफ़ी बड़ी होती है, जो कि एक फीट से ज़्यादा तक चली जाती है एक्वेरियम के अंदर। फिर दूसरी चीज़, तो इसके हिसाब से आपको पहले तो एक fish tank रखना पड़ेगा। अब उस fish tank की मिनिमम साइज़ कितनी होनी चाहिए अगर आप लोग ऐसा टैंक फिशेस रखना चाहते हैं, चाहे carp fish हो या आप लोगों की स्पेशली जो वीडियो है butterfly carp और Milky carp का, तो आपको इसके लिए टैंक लेना पड़ेगा। मिनिमम थ्री फीट का टैंक होना चाहिए और इसकी जो चौड़ाई होना चाहिए पंद्रह इंची से लेके अठारह इंची होनी चाहिए। पंद्रह इंची तो हो ही, जिससे अगर ये बड़ी हो जाती है और आपके टैंक में रहने लगती है तो इसको राउंड मारने में और घूमने में किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। दूसरे तरफ से फिर बात करेंगे अपन लोग आपके एक्वेरियम में पहले से कौन-कौन सी मछलियां हैं जिनके साथ में इसे रखा जाए। तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि आपके पास कोशिश करें कि अगर आप लोग carp fish पालना चाहते हैं तो एक कॉर्प के इतने सारे कलर्स आते हैं। Milky carp तो ऑलरेडी वाइट कलर की तो होती है मिल्की, बट इसमें कॉर्प में भी बटरफ्लाई वनीला कार्प आती हैं, फंटल कार्प वगैरह आती हैं, इनके फिन भी butterfly carp के जैसे होते हैं। और आप चाहे तो बेहतरीन कॉर्प का मिक्स कॉर्प का एक टैंक क्रिएट कर सकते हो। कोशिश ये कीजिए कि सारी की सारी फीमेल कॉर्प रखिए और या तो सारी की सारी मेल कॉर्प रखिए, क्योंकि कॉर्प इसे एक जब देती हैं टैंक में तो उसकी वजह से काफ़ी रिएक्शन होता है उसका, उसके इन्फेक्शन की वजह से काफ़ी सारी कई बार ऐसा भी होता है कि फिशेस वगैरह में फंगस वगैरह लगना है, फिर से डेड भी हो जाती हैं, क्योंकि अपन लोगों के टैंक में पानी कम होता है और इनके एग्स वगैरह जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो सबसे बड़ी बात बता दूं आपको, इसको एक ही तरह के उस पर रखे, या तो मेल या तो फीमेल। फिर अगर आप लोग फिर भी इसको आप लोग रखना चाहते हो, कंप्रोमाइज़ करना चाहते हो किसी अदर फिशेस के साथ में, तो आप लोग जैसे कि मेरा टैंक देख रहे हो, इसमें तो carp fish डली हुई है।
कार्प के साथ में शुभांगिनी भी डली हुई हैं, जो कि लगभग इसकी साइज़ से थोड़ी सी छोटी हैं, थोड़ा थोड़ा छोटी हैं। तो आप लोग शायद समझ पा रहे होंगे कि इसको कितनी बड़ी फिशेस के साथ में रखना चाहिए। इसका मैं सजेशन बिल्कुल भी नहीं देता हूँ कि इसको आप छोटी मछलियों के साथ में रख दो या तो एकदम छोटी मछलियों के साथ में रख दो जिसके मुंह में आ जाए। क्या होता है, कई बार जो मछलियाँ बड़ी हो जाती हैं तो उनके मुंह में जो मछलियाँ आती हैं उसे अपने मुंह में डाल लेती हैं। और इसको मैं बताऊंगा, अभी लोगों को मैं छोटी साइज़ की कॉर्प्स दिखा रहा हूँ, या जो आप लोग देख रहे हैं यही बड़ी होकर butterfly carp बनती हैं, और ये नॉर्मल जो कॉर्प होती हैं जो बड़ी साइज़ की होती हैं वो यही साइज़ की कॉर्प से होकर जाती हैं। तो आप लोग देख सकते हो छोटी fish के साइज़ का टैंक है, और इसमें भी मैंने शुभांगिन रखी होंगी, कुछ डॉलर पड़ी होंगी, कुछ गुरामीज़ हैं। और टैंक की साइज़ इसमें भी बड़ी ही चाहिए क्योंकि fish का कोई वो तो है नहीं, धीरे धीरे करके बड़ी होती हैं। बट इनको मैं एकदम छोटी मछली जैसे जेब्रा हो गई, डेनियोज हो गई, टाइगर बार्ब वगैरह हो गई, उनके साथ में मैं सजेशन नहीं देता क्योंकि टाइगर बार्ब, जेब्रा वगैरह होती हैं जो वो बहुत फिन को निप करती हैं। स्पेशली गोल्ड हो गई, शुभांकिन हो गई या Milky carp वगैरह हो गई। कभी कभी टैंक की साइज़ बहुत बड़ी होती है तो उसमें वो रह भी लेती हैं। चलिए मैं बात करूंगा इसके कलर की, एक्वेरियम में कौन से कलर की लाइट होनी चाहिए जो बेटर लगेगी। खैर अभी तक आप लोग इस fish को वाइट कलर की लाइट पे देख रहे थे तो कैसी लग रही थी आप लोग कमेंट करके बताइए। अब आप लोग इसे पिंक कलर की लाइट पे देख रहे हो तो अब आप लोग बताओ कि कम पिंक में ज़्यादा बेहतरीन लग रही थी या वाइट में। आप लोगों के कमेंट का मैं पढ़ने का इंतज़ार करूँगा। आप लोग देख सकते हो पिंक, अभी मैं एक कलर इसमें और डालता हूँ, उसमें भी आप लोगों को मैं दिखाऊँगा कि ये कैसी लगती है उस कलर में। आप लोग देख सकते हो। इसको फीडिंग देने के लिए जब मिनी पैलेट्स जब छोटी रहे तब खिलाइए, जब बड़ी हो जाए तो स्मॉल पैलेट्स खिलाइए। और इसे आप लोग बहुत ही अच्छी क्वालिटी का जितना खाना खिलाएंगे उतना ही अच्छा होगा। वैसे मैं तो बेसिकली जो फूड होता है ऑप्टिमम वगैरह, श्रिम्प वगैरह भी ये खा सकती है, वेजिटे-, वेजिटेरियन फूड हो या नॉन वेज फूड हो, सारी फिशेज वैसे चाव के साथ खाती हैं। बट इसे जो फ्लोटिंग टाइप फूड खिलाई, because ये फूड ऊपर आके खाती है, नीचे खाना इसे पसंद नहीं है और इसका मुंह भी ऊपर तरफ ही होता है, सामने तरफ, और ये ऊपर जाके बहुत अच्छे से खाना खाती है। और ऑप्टिमम का three in one optimum चिचिल्स हो गया, और ये optimum three in one four hundred gram में जो स्मॉल पेलेट्स आते हैं ट्वेल्व परसेंट सिक्स परसेंट में, वो भी आप लोग इसे खिला सकते हैं, काफ़ी अच्छे से खाएगी, कोई दिक्कत नहीं होती। और इसकी अगर आप लोग ब्रीडिंग करने का सोच रहे हैं, इसका बिजनेस करने का सोचते हैं, तो इसके लिए आप लोगों को कम से कम नहीं तो आठ बाई चार का एक सीमेंटेड टैंक चाहिए, ज़मीन में होना चाहिए, और उसमें काफ़ी ज़्यादा हाइट प्लांट्स वगैरह लगा के और इसका प्रोसेसिंग करना पड़ेगा। नॉर्मल टैंक में ब्रीडिंग करना इसका काफ़ी मुश्किल है, because उसकी ब्रीडिंग की वजह से और इसके एक की वजह से दूसरी फिशेस में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और उससे कई सारी फिशेस बीमार हो जाती हैं, because इनके अंडे बहुत ज़्यादा होते हैं, जो टैंक में वो इसका हैच करवाना बहुत ही मुश्किल होता है।
तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। अभी आप लोग देख सकते हैं इसे मैंने ब्लू और वाइट लाइट में जला दिया है और इसमें आप लोग देख सकते हो, सॉरी ये प्योर वाइट लाइट में जलाया हूँ, इसमें आप लोग देख सकते हो कि कैसे दिख रही है। अभी इसका मैं फीडिंग का टाइम है, अभी इस टैंक की लाइट बंद है और इसे फीड कर रहे हैं नॉर्मल वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो ऊपर जाके ले रही है खाना। और एक चीज़ मैं बताऊं, इसका जो फिल्ट्रेशन सिस्टम चाहिए पानी का वो जितना बेहतरीन करेंगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि carp fish की साइज़ बढ़ती है, ज़्यादा खाना खाती है, ज़्यादा डस्ट रिलीज करती हैं। तो आप कोशिश कीजिए या तो अच्छी क्वालिटी का टॉप फिल्टर का यूज़ कीजिए और या तो अच्छी क्वालिटी का कॉर्नर फिल्टर का यूज़ कीजिए, कैनिस्टर फिल्टर का यूज़ कीजिए, तो सम फिल्टर का यूज़ कीजिए। जितना अच्छा बेहतरीन फिल्टर यूज़ करेंगे उतनी ज़्यादा इनकी लाइफ होगी, उतनी ज़्यादा ये बढ़ेंगी। और कई बार ऐसा भी होता है कि इनके स्केल वगैरह झड़ते रहते हैं, जैसे आप लोग इस कॉर्क पे भी देख रहे होंगे कहीं कहीं पे कुछ स्केल वगैरह झड़ रहे हैं, वो अपने आप ही रिकवर होंगे, अपने आप ही वापस आएंगे, अपने आप ही उगेंगे, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और इससे चिचिल फिशेस पैरेट हो गई आपकी, और फायर माउथ वगैरह हो गई, ग्रीन टेरर वगैरह हो गई, ऑस्कर वगैरह हो गई, उनके साथ में बिल्कुल भी रखने का सजेशन नहीं दूंगा। इसे नॉर्मली आप लोग अगर इसी की बड़ी साइज़ की गोल्ड फिशेस है तो उनके साथ में भी रख सकते हो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा।